एक इल्जाम ये भी लग रहा है कि एक तरफा कारवाई हो रहे हैं, जो दूसरा समेधाय वो कह रहे है कि एक पक्षय कारवाई हो रही है, पुलिस एक तरफा कारवाई कर रहे हैं। बिल्कुल ये आरूप बेबुनियाद है, हम लोग बिल्कुल scientific तरीके से investigation कर रहे हैं। जिसने भी माहुल खराब करने का प्रयास किया है, फोटोग्राफ के बिसिस पे और वीडियो के बिसिस पे कारवाई की जाएगी और ये जो आरोप जो भी लगा रहा है, वो गलत आरोप लगा रहा है। कटना अचानक इस तरीके से बढ़ जाएगी इसकी संभावना नहीं थी, तो कहीं न कहीं अगर कुछ कमी रही है, तो हम इस चीज़ को भी देखेंगे और इसमे भी दोश निर्दारन करेंगे। लेकिन प्रथम हमारा अब्जेक्टिव इस वक्त यह है कि शेहर के अंदर अमन अधिकारी वहां से आयो हुए हैं, किस तरह से यह पूरी की पूरी टीम साथ में काम करें, कैसे जाच आगे बढ़ रहे हैं? लोकल कमिशेटी पूरी सीटर अठाइस तरह को अनाउंस करता है, हाश्मी की तरब से अनाउंसमेंट होती है कि प्रदर्शन होगा, लेकिन फिर बात की जाती है और उसके बाद एक तरह को वापस ले लिया जाता है, किस से बात होती है, और जब उपद्रब हो गया तो उसक सारी मिंदूओं पर जाच के लिए स्पेशल इंवेस्टिगेटिंग की लगाई गई है, और यह सभी पहलों पर जाच करेगी, और जो जिनके नाम आए थे, जैसा मैंने आप बताया, यह ग्रिफ्तारिया हो चुकी है, लगतार दबिशे चल रही हैं, और अन्य लोग जो इ के बास सूरे मिला है, उसके अंदर प्ये फाई ने वेस्ट बिंगॉल में कॉल किया था तीन तारीख के बहुता है, और उसी यही जो पराफ्ट हुआ तो इस सम्वामना से इंकार नहीं किया साथ तीन तारीख के कॉल नहीं आ भी गया, तो उसके लिंक के बेसिस पे किया, यही चीज़ की चांच की जा रही है ठीके सर आपका खिंती समय आपने दिया और सारे सवालों के जबब दे जे